राज्य भर के स्कूलों में 1 दिसंबर से प्राइमरी कक्षा शुरू हो जाएगी। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे द्वारा हरी झंडी दिखाए जाने के बाद अब कोविड नियमों का सख्ती से पालन करते हुए बुधवार से 19 महीने बाद प्राइमरी कक्षाओं के कमरे खुल जाएंगे। जी हां, स्कूल खोलने से पालकों, शिक्षकों के साथ छात्र भी खुश हैं। वहीं कुछ पालक अब भी कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर संभ्रम की स्थिति में हैं।
मार्च 2020 से प्राइमरी स्कूल बंद है। अब जब कोरोना का प्रकोप कम हो गया है तो सरकार ने प्राइमरी स्कूल खोलने का निर्णय लिया है। इसके लिए गाइडलाइंस भी जारी कर दी गई है। हालांकि अब तक ग्रामीण भागों में पांचवीं से बारहवीं और शहरी भागों में आठवीं से बारहवीं तक स्कूल शुरू है, लेकिन अब प्राइमरी क्लासेस शुरू होने से एक बार फिर रौनक लौट आएगी। सरकार ने क्लासरूम में छात्रों के बीच दूरी तय की है, वहीं मास्क और सैनिटाइजेशन को भी अनिवार्य किया है। पहली कक्षा से शुरू होने के बाद अब सही मायने में पढ़ाई की शुरुआत होगी। शहरी और ग्रामीण भागों में छात्र ऑनलाइन क्लासेस कर रहे थे, लेकिन यह असरकारक नहीं रही है। ग्रामीण भागों में कई छात्र पढ़ाई से दूर हो गए थे। उन छात्रों के लिए स्कूल खोलने का निर्णय फायदेमंद रहेगा। शिक्षकों का कहना है कि शुरुआत के कुछ दिनों छात्रों की उपस्थिति कम रहेगी, लेकिन धीरे-धीरे उपस्थिति बढ़ेगी। स्कूल खुलने से शिक्षक भी खुश हैं। वहीं दूसरी ओर कुछ पालक कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर संभ्रम की स्थिति में हैं। सरकार ने कोविड गाइडलाइंस के तहत बच्चों के स्कूल आने के लिए उनके पालकों से सहमति पत्र को अनिवार्य किया है।